मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए जैसे मेरे सपने।
ये ऐसी अदाकारा जिनमें ना कोई ग्लैमर, ना तड़क भड़क, ना ही कोई जिस्म की नुमाइश थी और फिल्म इंडस्ट्री की नंबर वन एक्ट्रेस की कुर्सी तक वो जा पहुंची। उनके दौर में उनका जलवा ऐसा बिखरा कि बड़े-बड़े स्थापित हीरो तक उनके साथ काम करने से घबराते थे।
लुटे कोई मन का नगर बन के मेरा साथी।
यहाँ तक कि उनके सुपरस्टार पति को भी उनके टैलेंट से टेंशन हो जाती थी। वो अपनी दूसरी पारी में फिल्मों के अलावा राजनीति में भी आई और दोनों ही जगह पर उन्होंने कमाल करके दिखाया। जहां पर बॉलीवुड के दूसरे कलाकार राजनीति में सक्सेसफुल नहीं हो पाते, वहीं अदाकारा अब तक टिकी हुई हैं।
पानी रे पानी तेरा रंग कैसा,
भूखे की भूख और
लेकिन क्या आप जानते हैं कि महज 14 साल की उम्र में देश के चोटी के निर्माता निर्देशकों की फिल्मों में लीड रोल निभाने वाली ये अदाकारा किसी भी फिल्मी परिवार से ताल्लुक नहीं रखती थी। और क्या आप सोच सकते हैं इस बात को कि इस एक्ट्रेस ने अपने सुपरस्टार पति से भी ज़्यादा लोकप्रियता, पॉपुलैरिटी हासिल की थी और उनकी बेवफाई का डट कर मुकाबला किया और अपने सुहाग को संभाल कर रखा, उन्हें वो वापस लेकर आई। और क्या आप सोच सकते हैं, यकीन कर सकते हैं कि कभी पर्दे पर शांत और सुशील दिखने वाली ये अदाकारा आज सबसे ज़्यादा मुंहफट और झगड़ालू गुस्से वाली शख्सियत के तौर पर बदनाम हो चुकी हैं।
किनारे हेराए आई कंगना।
कौन थी ये अदाकारा और कैसे रातों रात बदली उनकी किस्मत, और कौन थी वो अदाकारा जिन्होंने उन्हें दिलवाया था लेजेंडरी डायरेक्टर के साथ काम करने का अनमोल मौका? क्यों क्यों इन्हें अपने बेवफा पति को बार-बार सुधारना पड़ा और कैसे एक शांत और सुलझे दिमाग वाली कहे जाने वाली ये अदाकारा बन गई झगड़ालू, गुस्से वाली, जुझारू राजनेता? क्या है उनकी शख्सियत का वो राज जो अपने पति और बच्चों के अलावा उनके अपने समर्थक भी आज तक समझ नहीं पाए? जानेंगे सब कुछ इनके बारे में, कहीं मत जाइए, बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल OSM Bollywood पर।
पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा चैनल OSM Bollywood और मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अफजल खान। मुझे नहीं लगता कि आप अब तक समझे नहीं होंगे। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बीते दौर की Guddi और मिली नाम से मशहूर सुपरस्टार अभिनेत्री और आज की सबसे ज़्यादा स्थापित राजनेता जया भादुड़ी उर्फ जया बच्चन की। कई पीढ़ियों के लिए भिन्न भिन्न तरह के किरदार निभाने वाली जया बच्चन का जन्म हुआ था साल उन्नीस सौ अड़तालीस में, जी हाँ, अप्रैल के महीने 9 तारीख को जबलपुर, मध्य प्रदेश के एक बंगाली परिवार में उनका जन्म हुआ। उनके पिता तरुण कुमार भादुड़ी एक, जी हाँ, रिपोर्टर थे, पत्रकार थे और माता इंदिरा भादुड़ी एक गृहिणी थी। जया की शुरुआती पढ़ाई लिखाई भोपाल के सेंट जोसेफ कॉन्वेंट में हुई थी। जब वो सिर्फ 14 साल की थी तो एक दिन कोलकाता में अपने रिश्तेदार के यहाँ वो गई थी और वहाँ चल रही एक शूटिंग देखने वो पहुँच गई। शूटिंग थी मशहूर निर्देशक सत्यजीत रे की फिल्म Mahanagar की। संयोगवश उस फिल्म में एक रोल एक किशोरी का भी था जिसके लिए कलाकार की तलाश चल रही थी। सत्यजीत रे साहब की पिछली फिल्म अघोर संसार की हीरोइन शर्मिला टैगोर उनके सेट पर अक्सर आया जाया करती थी। शर्मिला को जया उस रोल के लिए जच गई और उन्होंने उसे सत्यजीत रे साहब से मिलवा दिया। फिर क्या था, जया को वो रोल मिल गया और फिल्म रिलीज हुई और उनके अभिनय की बहुत तारीफ हुई। फिर तो जया ने भी ठान लिया कि अब वो अभिनेत्री ही बन के दिखाएंगी। उन्हें एक दो और बंगाली फिल्मों में भी काम करने का मौका मिला। इस बीच स्कूल पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने Pune फिल्म एंड टेलीविजन संस्थान यानी FTII में दाखिला लिया और अभिनय की विधिवत शिक्षा ली।
बीती ना बिताई रैना बिरहा की।
उनकी चर्चा पहले ही बॉम्बे में हो चुकी थी और जब Hrishikesh Mukherjee फिल्म Guddi बनाने की तैयारी में थे तो उन्होंने बाकायदा FTII जाकर जया को साइन किया। क्या किस्मत है। इस फिल्म के एक शॉट में अमिताभ बच्चन भी नजर आए हैं जिनसे उनकी दोस्ती हो गई थी। बताया जाता है कि Guddi में पहले अमिताभ को नवीन के कैरेक्टर के लिए साइन किया गया था और उसी वक्त Hrishikesh Mukherjee ने उन्हें फिल्म आनंद में भी डॉक्टर भास्कर बनर्जी की भूमिका के लिए साइन कर लिया। जी हाँ, लेकिन नवीन का कैरेक्टर ज्यादा प्रभावशाली नहीं था, इसलिए उन्हें उस फिल्म से हटा दिया गया। बहरहाल Guddi रिलीज हुई और सुपरहिट हो गई और इस फिल्म के लिए जया को फिल्म फेयर पुरस्कार का नॉमिनेशन भी मिला था। फिर तो जया के पास फिल्मों की लाइन लग गई। साल 1971 में उन्होंने 5 और हिंदी व बंगला फिल्मों में अभिनय किया। हालांकि Guddi के स्तर पर कोई फिल्म नहीं पहुंची, लेकिन अरविंद मुखोपाध्याय की बंगला फिल्म Dhanyee Meye और सुधेंदु राय की उपहार बेहद चर्चा में रही।
जानती हो कितनी बर्बादी की है तुमने?
बाग में अब रखा ही क्या है? अच्छे अच्छे आम तो आपने तोड़वा दिए।
तुम्हारा पूरा नाम क्या है?
फिल्म उपहार के लिए भी उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का फिल्म फेयर पुरस्कार का नॉमिनेशन मिला। हालांकि उस साल दो-दो नॉमिनेशन मिलने के बावजूद उन्हें ये पुरस्कार नहीं मिल पाया। फिर भी अपने करियर की शुरुआत में ही 2 नॉमिनेशन हासिल करने वाली वो पहली अभिनेत्री थी। फिल्म फेयर ने उन्हें स्पेशल अवार्ड देकर सम्मानित किया था। इसके बाद जया ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
अगले साल यानी 1972 में उनकी 11 फिल्में रिलीज हुई जो एक से बढ़कर एक साबित हुई। बासु चैटर्जी की फिल्म पिया का घर, ये कहानी है छोटे शहर के खुले वातावरण से महानगर पहुंचकर दो पल के लिए पति से चैन से मिलने के लिए दो पल के लिए वो जगह ढूंढती है। उसी साल आ, जवानी दीवानी में जया एक अलग ही अंदाज में नजर आई जो थोड़ा मॉडर्न और थोड़ा ग्लैमरस था।
जाने जा ढूंढती फिर रही।
तो गुलजार की फिल्म परिचय में तो वो ऐसी उन्होंने अपनी धाक जमाई, धानी सी दादी बन के दिखाई जो जमींदार परिवार की जिम्मेदार बड़ी बेटी नजर आई है।
बीती ना बिताई रहना बिरहा।
फिर साल 1972 में ही आई फिल्म शोर का जिक्र भी जरूरी है दोस्तों, जिसमें उनके चुलबुले किंतु गंभीर अभिनय ने सबका मन मोह लिया था। जी हाँ, इसी साल जया की एक फिल्म और आई अमिताभ बच्चन के साथ जिसका नाम था एक नज़र। ये एक रोमांटिक फिल्म थी, लेकिन ये फिल्म कुछ खास नहीं चली,
अमी करे कोई सूरत उन्हें बुला।
लेकिन इसने दोनों कलाकारों को एक दूसरे के नज़दीक ला लिया। जी हाँ, एक दूसरे के नज़दीक आ गए। साल 1972 में ही Hrishikesh Mukherjee की फिल्म बावर्ची आई, जिसमें उन्हें तब के सुपरस्टार राजेश खन्ना के ऑपोजिट काम करने का मौका मिला था। राजेश खन्ना तब तक सुपरस्टार बन चुके थे और बावर्ची की कहानी उन्हीं के इर्द गिर्द घूमती थी, लेकिन इसके बावजूद जया ने अपनी जोरदार उपस्थिति, अपनी प्रेजेंस दर्ज कराई।
मोरे नैना बहाए नीर सखी का करूँ।
कहते हैं इस फिल्म की शूटिंग के दौरान अमिताभ जया से अक्सर सेट पर मिलने आया जाया करते थे, जिस पर राजेश खन्ना बहुत नाराज हो जाते थे। जी हाँ, एक एक्टर दूसरे एक्टर को, एक हीरो दूसरे एक्टर को, आ, खास तौर से अमिताभ बच्चन को देखकर तो उनकी जलन बिल्कुल जायज़ थी। कभी-कभी तो चिढ़कर कुछ मजाक भी वो उड़ा दिया करते थे। ऐसे में एक दिन जया भादुड़ी ने उनसे कह दिया कि देख लेना, ये आपसे बड़ा स्टार बनकर दिखाएगा। जया को अपनी बात साबित करने का मौका जल्दी ही मिल गया। अगले साल यानी 1973 में जब फिल्म जंजीर बन रही थी, तब अमिताभ के फ्लॉप लेबल के कारण कोई भी, कोई भी उन्हें काम देने को तैयार नहीं था। ऐसे में जया ने हिम्मत करके उनके लिए मेहनत की और उसमें काम करने के लिए वो ना सिर्फ तैयार हुई बल्कि उन्होंने जानदार अभिनय भी करके दिखाया, सिफारिश भी की उन्होंने। फिल्म सुपरहिट हो गई और अमिताभ को एक नया टैग एंग्री यंग मैन मिल गया।
दीवाने हैं दीवानों को ना घर चाहिए ना दर चाहिए,
और उसी साल फिल्म अभिनय के बनने और दोनों की शादी के किस्से तो आपने सुने ही होंगे दोस्तों। जी हाँ, साल 1975 में आई फिल्म मिली में जया ने एक कैंसर ग्रस्त किशोरी की भूमिका निभाते हुए अमिताभ के साथ बेहद सशक्त अभिनय किया था दोस्तों। हालांकि अमिताभ ने इस फिल्म में अपने नए अवतार यानी एंग्री यंग मैन के रूप में बिल्कुल भी अपने आप को उन्होंने दिखाया नहीं, क्योंकि उससे पहले उन्हें टैग मिल चुका था। फिर भी फिल्म दर्शकों के बीच बहुत लोकप्रिय हुई। अमित जया की जोड़ी स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन दोनों जगह धमाल मचा रही थी। दोनों की केमिस्ट्री दर्शकों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रही थी।
मैंने कहा फूलों से हंसो तो वो खिलखिला के हंस दिए। और
मेगा फिल्म शोले में जया प्रेग्नेंट होने के बावजूद भी दोनों को उसमें लिया गया, ऐसी उनकी जोड़ी बन चुकी थी। दोनों ही फिल्मों की शूटिंग 1973-74 में हो चुकी थी। 74 में मार्च में जया बच्चन की गोद में छोटी बेटी यानी श्वेता आई और इसके करीब दो साल बाद फरवरी 1976 में बेटे अभिषेक का जन्म हुआ। दो बच्चों को पालने की जिम्मेदारी और फिल्मों की व्यस्तता में उन्हें पति पर ध्यान देने का मौका मिला नहीं। साल 1976 में रेखा ने फिल्म दो अनजाने से अमित जया की लाइफ में एंट्री मारी।
इश्क वालों से न पूछो कि उनकी,
हालांकि इससे पहले फिल्म दुनिया का मेला के लिए अमिताभ को रेखा के साथ साइन भी किया गया था और एक गाना भी शूट हो चुका था,
इश्क वालों से न पूछो कि उनकी।
लेकिन जब साल 1973 में इसकी शूटिंग शुरू हुई तब तक जंजीर रिलीज नहीं हुई थी और तब अमित रेखा के पहले गाने को फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर ने रिजेक्ट कर दिया। जी हाँ, बाद में यह फिल्म संजय खान को लेकर पूरी की गई और वो 1974 में रिलीज हुई। बहरहाल 1976 के बाद अमिताभ और जया की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री हिट होने के बाद दोनों के बीच ऑफ स्क्रीन भी इश्क की खिचड़ी पकने लगी थी। उसी दौर के मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो रेखा अमिताभ के इतने करीब आ चुकी थी कि उनके साथ मिलने वाली फिल्मों के मतलब वो रेट तक कम कर देती थी कि अगर अमिताभ बच्चन इस फिल्म में है तो मैं कम रेट पे भी काम करने को तैयार हूं। चर्चा तो यहां तक हुई कि 1980 में आई फिल्म राम बलराम में रेखा ने मुफ्त में काम किया था। दोस्तों, ये होती है मोहब्बत। कहते हैं इस फिल्म के सेट पर जया अक्सर आ जाया करती थी, अचानक धमकती थी और कई बार रेखा और अमिताभ को फुर्सत में साथ बैठे बिताते वक्त पकड़ा गया। कहते हैं कि ये अफवाह भी उड़ी थी कि राम बलराम के सेट पर जया ने रेखा को थप्पड़ मारा था, लेकिन इस बात में सच्चाई कम ही नजर आती है दोस्तों। कारण यह है कि अगर ऐसा होता तो दोनों के बीच बोलचाल भी बंद हो गई होती, जबकि ऐसा नहीं हुआ। साल 1980 में तो एक बार ऋषि कपूर और नीतू सिंह की शादी समारोह में रेखा मांग में सिंदूर लगाकर पहुंच गई थी, जिसे देखकर सब लोग भौचक्के रह गए। जया भी भौचक्की रह गई, वो डर गई कि, कि ऐसा तो नहीं अमिताभ बच्चन ने इनसे शादी कर ली। हालांकि रेखा ने सफाई दी कि वो एक फिल्म के सेट से सीधे शादी में पहुंची हैं, इसलिए मेकअप उतारने का मौका नहीं मिला। जया बच्चन ने यशराज फिल्म की सिलसिला में रेखा के साथ स्क्रीन शेयर की थी। साल 1981 में आई इस फिल्म की शूटिंग के दौरान कई बार ऐसे पल भी आए जब जया बच्चन असहज हो उठी, अनकंफर्टेबल। यश चोपड़ा ने इस फिल्म की कास्टिंग कुछ इस तरह से की थी मानो ऐसा लगता था कि सब कुछ रियल लाइफ में चल रहा है, सिलसिला पर्दे पर आ चुका हो। हालांकि जया बच्चन ने अमिताभ की गैर मौजूदगी में ऐसा कदम उठाया कि बिग बी और रेखा की मोहब्बत का ये सिलसिला एक ही रात में ख़त्म हो गया। जी, वो क्या था, चलिए जानते हैं। कहते हैं एक बार जब अमिताभ शूटिंग के लिए बाहर गए हुए थे तब जया ने रेखा को अपने घर पर डिनर पर बुलाया। डरी सहमी रेखा जब अमिताभ के घर पहुंची तो जया ने उनसे बहुत सारी बातचीत की, लेकिन जब वो घर आए मेहमान को बाहर छोड़ने गई तो उन्होंने साफ कह दिया, चाहे कुछ भी हो जाए मैं अमित को कभी नहीं छोड़ूंगी। बस ये बात सुनकर रेखा के पैरों तले जमीन खिसक गई और उन्होंने अमिताभ का साथ पाने के सपने को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया। कितनी स्मार्ट थी जया जी। आपका राजनीति में आना बिल्कुल सही है, <laughs> ऐसा ही दिमाग चाहिए। सिलसिला के बाद जया लंबे समय से ब्रेक पर चली गई। हालांकि इस बीच उन्होंने साल 1988 में आई फिल्म शहंशाह की पटकथा भी लिखी, जिसमें उनके पति लीड रोल में थे। लेकिन इस बीच कभी परवीन बॉबी तो कभी जीनत अमान के साथ अमिताभ बच्चन के अफेयर्स की खबरें उन्हें परेशान करती रहती थी। कहा जाता है कि अमिताभ एक दिल फेंक अदाकार थे और उनकी पर्सनैलिटी ऐसी थी कि हीरोइंस खुद उनके पास खींची चली आती थी। ऐसा रेखा ने सिमी गरेवाल को दिए एक इंटरव्यू में भी बताया था कि उनको जो देखता वो पागल हो जाता, तो मेरा पागल होना <laughs> इश्क में पड़ना लाजमी था। बताया जाता है कि साल 1981 में लावारिस फिल्म के एक गाने में डांस करने वाली ईरानी डांसर से भी प्यार हो गया था और उसे लेकर उनका रेखा से भी झगड़ा हुआ था। इधर जया बच्चन फिल्मों से दूर ही रहीं और अपने परिवार को संभालने में लगी रहीं। साल 1997 में उनकी बेटी श्वेता की शादी हो गई, तब उन्हें लगा कि वो वापस फिल्मों में लौट सकती हैं। कहते हैं जया ने उस वक्त इसलिए भी फिल्मों में वापस लौटने की सोची क्योंकि अमिताभ बच्चन की ABCL मिस वर्ल्ड के आयोजन में प्रायोजकों ने उन्हें धोखा दिया था, वो दिवालिया हो चुकी थी कंपनी और उनका घर तक बिकने के कगार पर आ गया था। बहरहाल लगभग 18 सालों के लंबे ब्रेक के बाद जब दोबारा वो स्क्रीन पर लौटी तो उन्होंने फिर से ब्लॉकबस्टर फिल्में की। उनकी पहली कमबैक फिल्म थी 1998 में रिलीज हजार चौरासी की मां, जिसे गोविंद निहलानी ने निर्देशित किया था।
तीस साल तक मैंने तुमसे कभी ये पूछा कि दफ्तर के बाद शाम को तुम कहाँ जाते हो? उस औरत के मकान का किराया क्यों देते हो जो तुम्हारे दफ्तर में टाइपिस्ट है? सब कुछ जानते हुए भी मैंने तुमसे कभी कुछ नहीं पूछा। तुम्हें भी मुझसे पूछने का हक।
इस फिल्म को उस साल का नेशनल अवार्ड तो मिला ही, इसके लिए उन्हें फिल्म फेयर ने स्पेशल अवार्ड से भी नवाजा था। उसके बाद फिल्मों का सिलसिला चला। साल 2000 में फिजा, 2001 में कभी खुशी कभी गम और साल 2003 में कल हो ना हो। उन्होंने साबित कर दिया इन फिल्मों में कि उनकी एक्टिंग का दमखम अभी भी बाकी है।
तीनों ही फिल्मों के लिए उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड भी मिला। गौरतलब है कि जया अब तक फिल्म फेयर अवार्ड 9 जीत चुकी हैं। जी हाँ, 9 फिल्म फेयर अवार्ड जीत चुकी हैं। जब एबीसीएल दिवालिया हुई उससे पहले से ही समाजवादी पार्टी के नेता अमर सिंह ने बच्चन परिवार से नज़दीकियां बढ़ानी शुरू कर दी थी। उन्होंने उनकी बहुत हेल्प की। हालांकि बहुत सालों तक जया फिल्मों से दूर ही रही थी, लेकिन साल 1994 में मुलायम सिंह यादव की सपा सरकार ने उन्हें कला के क्षेत्र में तभी शुरू किए गए यश भारती सम्मान से सम्मानित कर दिया। फिर 2004 में उन्हें सपा की ओर से राज्यसभा सांसद भी चुना गया। इसके साथ ही वो उत्तर प्रदेश की फिल्म विकास निगम की अध्यक्ष भी बनाई गई थी और साल 2006 में चुनाव आयोग ने इसे लाभ का पद घोषित कर दिया तो उन्हें सांसद का पद छोड़ना पड़ा। लेकिन दोबारा हुए उपचुनाव में भी सपा ने उन्हें ही उम्मीदवार बनाया और वो जीत भी गईं। फिर साल 2012 में वो तीसरी और 2018 में चौथी बार सपा के टिकट पर राज्यसभा सांसद बनी।
मुलायम सिंह जी और पार्टी के जितने भी एमएलएज हैं, एमएलसीज हैं, कार्यकर्ता है, सबका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी। मुझे और एक मौका मिला है।
वैसे तो जया बच्चन एक सफल अभिनेत्री हैं और सांसद रही हैं, लेकिन इस बीच उनकी निजी और सामाजिक जिंदगी बहुत उथल-पुथल भरी रही है दोस्तों, और इसका असर उनके स्वभाव पर भी पड़ा है। कहा जाता है कि निजी जिंदगी में जया बच्चन अमिताभ के बीच भारी मनमुटाव रहता था और दोनों बरसों से एक दूसरे के साथ नहीं रहते थे। बच्चन परिवार के पास बहुत सारे बंगले हैं और जया जिस बंगले में रहती थी और अमिताभ उसमें रहने के बावजूद भी नहीं रहते थे, किसी दूसरे बंगले में चले जाते थे। हाल के दिनों में जया बच्चन अपनी बेटी श्वेता और बच्चों के ज़्यादा करीब नजर आई। वो अपनी नातिन नैया के यूट्यूब चैनल पे भी रेगुलर नज़र आती हैं। ऐश्वर्या से उनकी दूरी जग जाहिर हो चुकी है। अभिषेक की ऐश्वर्या से हुई शादी को जया कभी भीतरी तौर पर पचा नहीं पाई, डाइजेस्ट नहीं किया। एक बार रेडिफ से बात करते हुए उन्होंने अपनी बहू के साथ अपने रिश्तों पर खुलकर बात की थी। उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि वो मेरी दोस्त हैं, अगर मुझे उनकी कोई बात पसंद नहीं भी आती है तो मैं उनके मुंह पर बोल देती हूँ, क्योंकि ये मेरा नेचर है, मैं पीठ पीछे राजनीति नहीं करती। जया बच्चन ने कहा था कि वो चाहती हैं उनकी बहू उनके प्रति अधिक सम्मानजनक व्यवहार करें। भावनात्मक तौर पर जया अपने बच्चों के काफ़ी करीब थी, क्योंकि उनके लिए ही इन अभिनेत्री ने अपना चमकता हुआ करियर दांव पर लगा दिया था। जब अभिषेक का करियर चमक नहीं रहा था तो जया को बहुत निराशा हुई थी। उनकी बेटी की शादी देश के एक बड़े व्यावसायिक घराने में हुई थी, लेकिन उसका भी दाम्पत्य जीवन उथल-पुथल भरा ही रहा है दोस्तों। श्वेता और उनके पति निखिल नंदा के संबंधों पर कई बार मीडिया में बहुत सारी खबरें आती रहती हैं और चर्चा यहाँ तक है कि दोनों का तलाक होने वाला है। जया बच्चन ने जिन बच्चों के लिए अपना करियर ख़त्म कर दिया, उनकी खुशी छीनने पर एक माँ का दर्द होना स्वाभाविक है दोस्तों। ये अवसाद एक फ्रस्ट्रेशन में बदलकर जया बच्चन को चिड़चिड़ा बनाता रहा है। अपने ऊटपटांग बयानों के कारण जया को कई बार राजनीतिक विरोध भी सहना पड़ा है, क्योंकि वो एक पार्टी को रिप्रेजेंट करती हैं, वो नेता हैं। साल 2008 में तो उन्होंने खुद को यूपी का हिंदी प्रेमी कलाकार शिवसेना और मनसे दोनों से अदावत ले ली थी। फिल्म द्रोण के प्रोमो लॉन्च पर जया बच्चन ने उत्तर भारतीयों के लिए हिंदी में बोलने की वकालत कर दी थी, जिस पर शिवसेना और मनसे दोनों ने हमला बोल दिया था। राज ठाकरे ने उन्हें गुड्डी बुड्डी तक कह डाला था। शिवसेना के नेता और राज्यसभा सांसद संजय राउत ने कहा था कि महाराष्ट्र की जनता ऐसी भाषा को कतई बर्दाश्त नहीं करेगी। राज ठाकरे और शिवसेना दोनों ने जया बच्चन से माफी मांगने को कहा था दोस्तों, जिस पर अमिताभ ने अपने ब्लॉग पर माफी मांगी भी थी। संसद में भी जया बच्चन के बयान हमेशा से विवादास्पद ही रहे हैं और वो लगभग हमेशा ट्रोल होते रहे हैं। दरअसल राजनीति में जया का आना एक इत्तेफाक मान सकते हैं आप। कहते हैं वो इन सब से दूर रहना चाहती थी, वो राजनीति में नहीं आना चाहती थी और अपने पति के संबंधों और आड़े वक्त पर जो उनकी मदद की कीमत चुकाने के लिए ही उन्होंने अमर सिंह और उनकी राजनीतिक पार्टी का प्रतिनिधि बनने का फैसला किया था। तब जाके उन्होंने मजबूरन ये पार्टी ज्वाइन की थी। सपा एक ऐसी पार्टी है जो आप कह सकते हैं जो विरासत में सहयोगी कम और विरोधी ज़्यादा मिले हैं इसे। ऐसे में उन्हें संसद से लेकर सड़क तक हर किसी का विरोध झेलना पड़ता है, सहना पड़ता है, जवाब देना पड़ता है और ये एक तरह से रूटीन बन गया है उनके लिए। अपने उम्र के तीसरे पड़ाव में राजनीति में उतरी जया उतनी पढ़ी लिखी या राजनीतिक तौर पर परिपक्व भी नहीं है कि लगातार संघर्ष की राजनीति सह सकें, रणनीति बना सकें और इसकी पेचीदगियां समझ सकें। कई बार उन्हें कई मुद्दों पर अपने ही नेताओं की पॉलिसी के विरुद्ध जाकर बयान देना पड़ता है, जिससे वो फंस जाती हैं और ऐसा हो भी चुका है। ये सब भी जया के रूखे और खिसियाने स्वभाव का कारण बन गया। तो दोस्तों, ये कहानी जया बच्चन के गुड्डी से गुड्डी बुड्डी बनने तक की पूरी कहानी थी। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, इससे हमें हिम्मत मिलती है। आप अपना ख्याल रखें, हम फिर मिलेंगे आपसे अपने OSM के अगले बॉलीवुड में। आप ख्याल रखें, टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, राम राम।